दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Soni kitchens में। मैं हूँ पवन और वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। तो इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ कि डेयरी पे हम लोग पनीर कैसे बनाते हैं। कुछ लोगों ने बोला था कमेंट करके कि आप लोग डेयरी पे पनीर इतना सॉफ्ट और इतना परफेक्ट कैसे बनाते हो। तो सेम तरीका मैं आप सभी को दिखाने वाला हूँ, इसीलिए मैं सीधा डेयरी पे ही शूट कर रहा हूँ और डायरेक्टली मैं डेयरी पे आपको बना के दिखा रहा हूँ कि सॉफ्ट पनीर और बढ़िया पनीर बनता कैसे है डेयरी पे। तो सबसे पहले जो हमारे पास दूध है वहाँ पर एक सौ बीस किलो दूध मैंने यहाँ पर लिया है और सारे दूध को मैं यहाँ पर उबाल लूँगा। तो ये वाली मशीन है हमारे पास जो घूमने वाली मशीन होती है, ये दूध उबालने के लिए ही होती है ज़्यादातर और खोया वगैरह बनाने के लिए होती है। बर्फ़ी भी हमने इसी में बनाई है, आपने वीडियो देखी होगी मेरी। तो ये दूध है जो सारा दूध हम इसको उबाल लेंगे। तो उबालने के लिए मैंने अपनी मशीन में सारा दूध डाल दिया है। तो जब ये उबाल आ जाएगा तो उबाल आने के बाद एक दूसरे बर्तन में हम इसको निकालेंगे जिसमें हमें पनीर बनाना होगा। तो ये देखिए ऑलमोस्ट उबाल आने वाला ही है। ये देखिए बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका है, उबाल आने वाला है। तो ये देखिए उबाल आ ही चुका है। तो अब हम इसको दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। तो ये देखिए इसके बाद मैंने यहाँ पे एक पतीला लिया है बड़ा सा, जिसमें मैं अब दूध निकाल सकूँ। तो दूध को दोस्तों याद रखिए कि छान के निकालना है। ये देखिए मैंने छान के निकाला है। और छानना जी इसलिए ज़रूरी होता है कि इसमें अगर कोई कचरा वगैरह होगा तो वो पनीर में ना चला जाए, इसीलिए तो पनीर में फिर अच्छा नहीं रहेगा जाएगा तो, तो और कस्टमर्स कंप्लेंट कर करते हैं फिर। तो यहाँ पे मैंने सारा दूध छान के निकाल लिया है और उसके बाद जो यह मैंने यहाँ पे एक पानी वाला ड्रम लिया है जिसमें मैं पानी डालूँगा और उसका जो विनेगर वगैरह से फाड़ते हैं ना, तो वो मैं इसमें बनाऊँगा मिक्सचर उसका। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने इसमें 25 लीटर पानी भरूंगा। तो मैंने आप सभी को बताया था ना कि दूध में डेयरी वाले पानी ज़रूर डालते हैं और वो भी ज़्यादा पानी डालते हैं। तो यहाँ पे एक 120 किलो दूध में मैं 25 लीटर पानी है मेरे पास। और ये देखिए जो पनीर मसाला होता है विनेगर टाइप का, लेकिन विनेगर नहीं होता ये, लेकिन पनीर का मसाला होता है ये। मार्केट में इसी तरह की बॉटल मिल जाएगी। तो देखिए आधा गिलास मैंने इसमें डाला है और इतने सारे दूध के लिए देखिए मैंने आधा गिलास का यूज़ किया है। अब ये धीरे धीरे करके अपने एक जग से हम लोग इसमें अपना जो दूध है इसको हिलाते रहेंगे और धीरे धीरे करके इसको इसमें डालेंगे। कुछ लोग घर पे क्या करते हैं कि बहुत ज़्यादा विनेगर डाल देते हैं, बहुत ज़्यादा लेमन जूस डाल देते हैं या फिर कोई भी खट्टा चीज़ बहुत ज़्यादा डाल देते हैं, तो वो क्या होता है उनका जो पनीर है बहुत जल्दी फट जाता है। और एक तो जल्दी फटने की वजह से वो टाइट हो जाता है और ऊपर से वो बहुत ज़्यादा खट्टा भी हो जाता है एक दो दिन में ही। अगर उस टाइम खट्टा नहीं होगा तो वो शाम तक खट्टा हो जाएगा या फिर अगले दिन खट्टा हो जाएगा। और हमारा जो पनीर हम बनाते हैं ये करीब एक हफ्ते तक खट्टा नहीं होने वाला। तो ये देखिए हम इसको इसमें धीरे धीरे करके पानी डालेंगे और उसके बाद धीरे धीरे करके इसको हिलाते रहेंगे ताकि जब तक ये फट ना जाए तब तक हम इसको हिलाते रहेंगे धीरे धीरे करके। और करीब चार से पाँच जग पानी इसमें लगेंगे, डालते रहना पड़ेगा। चार से पाँच बार हम इसमें डालेंगे। पच्चीस लीटर पूरा पानी नहीं डालेंगे, जब तक फटे ना तब तक डालेंगे बस। तो ये देखिए फट चुका है, हमने इसमें चार से पाँच जग पानी डाला है।
तो ये बिल्कुल फट के रेडी हो चुका है। अब इसको हम थोड़ा सा हिलाएँगे और उसके बाद यानी कि अच्छे से फट जाए, इसलिए थोड़ा सा इसको हिलाते हैं अच्छे। और उसके बाद इसको दो से तीन मिनट के लिए हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि जो ये पनीर है ये अच्छे से पक जाए। पकने का मतलब क्या होता है कि जो पार्ट नहीं भी फटा दूध का या फिर थोड़ा बहुत कच्चा है वो अच्छे से फट जाए और अच्छे से इसकी बाइंडिंग आ जाए। तो ये देखिए मैंने दो तीन मिनट के लिए इसको छोड़ दिया। तो इसको छोड़ दिया मैंने। अब उसके बाद हम यहाँ पे एक बास्केट लिया है मैंने, उसके ऊपर डाला है। अब मलमल का कपड़ा मैंने यूज़ किया है, कोई भी दुपट्टा वगैरह घर में यूज़ कर सकते हो। तो उसी में हम अपना जो पनीर है, पनीर का मिक्सचर जो हमने पनीर फाड़ा है वो सारा इसी में डालेंगे। तो सबसे पहले मैं इसका ऊपर ऊपर से पानी डाल देता हूँ ताकि पानी जल्दी निकल जाए इसका। तो ये देखिए ऊपर ऊपर से मैं पानी डाल दिया है। उसके बाद धीरे धीरे करके पनीर डाल रहा हूँ इसके अंदर और इसका जो पानी है वो धीरे धीरे अपने आप निकलता रहेगा, उसका ज़्यादा निकालने की ज़रूरत नहीं है पानी। और इसमें हम हाफ़ डालेंगे, मतलब इसकी दो टिक्कियाँ हम बनाएंगे। तो यानी कि हमारे पास है आधा हुआ साठ किलो, साठ किलो दूध का हम इसमें पनीर एक ही बार में बनाएंगे। और ये देखिए मैंने सिंपल वाटर भरा है, ये सिंपल वाटर है, कोई विनेगर वाला नहीं है। तो ये इसको ऐसे जो वहाँ होता है डेयरी पे, इसको एक बार अच्छे से धो दिया जाता है पानी डाल के, ताकि जो खट्टा वगैरह है इसमें थोड़ा बहुत होता है, वैसे हमने ज़्यादा डाला ही नहीं है, लेकिन थोड़ा बहुत हो सकता है खट्टा हो, तो उसमें वो चीज़ निकल जाए। तो वो निकल जाएगा तो बिल्कुल भी पनीर खट्टा नहीं रहेगा और बहुत बढ़िया पनीर रहेगा। तो ये देखिए बिल्कुल अब ये रेडी है। अब यहाँ पे इसको हम उठा लेते हैं और इसकी गोल सी टिक्की हम बनाएंगे। इसकी कई शेप में बनाई जाती है टिक्कीज़, तो मैं ओनली गोल वाला आपको दिखा रहा हूँ कि गोल शेप में कैसे बनाना है। तो ये देखिए अब इसको हम इस तरह से करके लपेट के बिल्कुल अच्छे से, एक प्लेट है मेरे पास, ये देखिए ट्रे जो हलवाई वाली होती है ना, बर्फ़ी जिनमें जिसमें बनाते हैं, डाल के रखते हैं बर्फ़ी, तो उसी पे मैंने इसको रख दिया है। अब इसको अच्छे से लपेट देंगे ताकि ये खुले ना बिल्कुल अच्छे से। और हाँ, इसको अच्छे से उल्टा करके रखें और इसके ऊपर एक प्लेट रख के और इसके ऊपर काफ़ी जितना वज़न हो सके वेट रख दें, बहुत ज़्यादा भी नहीं, मैं इस पर रखूँगा ओनली चालीस से पचास किलो का वेट है मेरे पास। तो ये देखिए पत्थर है मेरे पास पचास किलो का, तो ये पचास किलो का पत्थर मैं इसके ऊपर रख दूँगा। और अपना भी वज़न मेरा सत्तर किलो वज़न है, तो मैं अपना भी वज़न इसके ऊपर डाल रहा हूँ, फिर भी कपड़े को कुछ नहीं हो रहा। और इसका जो पानी है वो धीरे धीरे करके निकलेगा, ये देखिए बिल्कुल धीरे धीरे करके, तो करीब इसको एक से दो घंटे लग सकते हैं। तो यहाँ पे दो घंटे से पहले इसको ना खोलें। हाँ, अगर आप घर में बना रहे हो तो घर में एक दो किलो दूध का आप बनाओगे तो एक दो किलो को दूध का दस मिनट के बाद भी ओपन कर सकते हो या पंद्रह मिनट के बाद भी कर सकते हो ओपन। तो यहाँ पे अगर ज़्यादा क्वांटिटी में अगर आप बना रहे हो कहीं पे तो उसको जल्दी ओपन ना करें, दो चार घंटे उसको वेट कर लें। तो ये देखिए अब सेकंड बैच वाला जो हम रेडी कर लेते हैं, सेम प्रोसेस है, सेकंड बैच भी हमने रेडी कर लिया है इसी तरीके से।
तो ये देखिए, इसको भी हमने रेडी करके ऐसे रख दिया, इसके ऊपर भी वेट रख देंगे हम। तो सेम वही चीज़, वही पत्थर मेरे पास है उसी तरह का, तो वो भी चालीस पचास किलो से ज़्यादा ही है, चालीस से ज़्यादा है वैसे इसका वेट। तो यहाँ पे दोनों हमारे रेडी हैं, अब इसको छोड़ देते हैं। तो ये देखिए, अब ये चार से पाँच घंटे के बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ। और एक टिक्की मैंने खोल दी थी, एक्चुअली कस्टमर को देना था। तो यहाँ पे दूसरी वाली मैं आपको ओपन करके दिखा रहा हूँ। देखिए, अब इसको ओपन करते हैं तो बिल्कुल पनीर रेडी है और इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट है और बहुत ही बढ़िया। देखिए, कपड़ा बिल्कुल चिपका नहीं। कुछ लोगों का कपड़ा होता है बहुत ज़्यादा इसे में चिपक जाता है, तो कुछ लोग ये कंप्लेंट करते हैं। मेरे पास मैसेज आया था किसी का। तो अब इसको हम ठीक सीधा उठा के पानी में डाल देंगे। ये देखिए, मैं इसको उठा के सीधा पानी में डाल रहा हूँ, उसके बाद कपड़ा निकाल लेंगे पानी से ही। तो देखिए, मैंने इसको पानी में कपड़ा इसका निकाल दिया है, अभी खोल दिया है। अब इसको हम पलट देंगे और कपड़ा निकल जाएगा हमारा। तो इसमें हमारी दोनों टिक्की पड़ी है, दूसरी वाली आधी पड़ी है। तो ये देखिए, अब मुझे सबूत देने की ज़रूरत नहीं है आप सभी को कि ये सॉफ्ट है कि नहीं है। डेयरी पे बना रहा हूँ तो नेचुरली आपको बिलीव तो हो गई। So thank you so much guys, video आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना।
सो गाइस, आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। तो मैं रोज़ ऐसे नई वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को डेली चेकआउट कर सकते हो। Thank you so much.